नमस्कार, सांकेतिक भाषा के इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ रितु वर्मा, मेरे साथ है मेरी सहयोगी मनीषा शर्मा। शुरुआत करेंगे सबसे पहले हेडलाइंस के साथ। जून 2024 तक बढ़ाया गया भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा का कार्यकाल। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में सर्वसम्मति से लिया गया फैसला। गृह मंत्री अमित शाह ने जानकारी देते हुए कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नेतृत्व में भाजपा 2024 में और भी बड़े बहुमत से हासिल करेगी जीत। पाकिस्तान के आतंकवाद अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने के संयुक्त राष्ट्र के फैसले का भारत ने किया स्वागत। कहा, इस तरह के फैसलों से आतंकवाद के खिलाफ मिलेगी प्रभावी मदद। सरकार ने कोविड वैक्सीन पर मीडिया रिपोर्ट्स के दावों को किया खारिज। कहा, इन वैक्सीन्स का कोई गंभीर दुष्प्रभाव नहीं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, न्यूज रिपोर्ट भ्रामक जानकारी के आधार पर। पुणे में इंफ्रास्ट्रक्चर वर्किंग ग्रुप की बैठक का दूसरा दिन। चार अलग-अलग सत्र में बुनियादी ढांचे में निवेश के तमाम पहलुओं पर बातचीत। भोपाल में थिंक 20 की बैठक में दुनिया भर के विशेषज्ञ हुए शामिल। कल से तिरुवनंतपुरम में होगी स्वास्थ्य कार्य समूह की पहली बैठक। चंडीगढ़ मेयर चुनाव में एक बार फिर भाजपा ने मारी बाजी। भाजपा ने 15 वोट जीतकर मेयर के पद पर कब्जा किया। भाजपा के अनूप गुप्ता अब होंगे चंडीगढ़ के नए मेयर। खबरों को विस्तार से देखते हैं। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। भाजपा मुख्यालय में आयोजित पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी में यह फैसला लिया गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जानकारी देते हुए कहा कि भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा का कार्यकाल जून 2024 तक बढ़ाया गया है। उन्होंने कहा कि वरिष्ठ भाजपा नेता राजनाथ सिंह ने प्रस्ताव रखा, जिसे सर्वसम्मति से स्वीकार किया गया। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में भाजपा अध्यक्ष ने देश हित में अतुलनीय कार्य किया, साथ ही पार्टी को भी मजबूत किया। अमित शाह ने कहा कि उन्हें विश्वास है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नेतृत्व में भाजपा 2024 में और भी बड़े बहुमत से जीत हासिल करेगी।
उन्होंने कहा कि एक बार फिर नरेंद्र मोदी देश का नेतृत्व पीएम के रूप में करेंगे। इससे पहले भाजपा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के बैठक में विदेश मंत्री एस जयशंकर ने जी ट्वेंटी को लेकर अपना वक्तव्य दिया। पार्टी उपाध्यक्ष वैजयंत पांडा ने इसकी जानकारी दी और कहा कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के लिए महत्वपूर्ण अवसर है। उन्होंने बताया कि पिछले नौ सालों में पीएम मोदी के नेतृत्व में भारत की छवि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदली है। भाजपा प्रवक्ता ने कहा कि भाजपा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी में जो बाहर से प्रतिनिधि आ रहे हैं, उनका स्वागत भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा करेंगे। भाजपा कार्यकारिणी की बैठक के दूसरे दिन आज आर्थिक नीतियों से सामाजिक प्रभाव पर प्रस्ताव पेश किया गया। प्रस्ताव की जानकारी देते हुए केंद्रीय वित्त एवं भाजपा की वरिष्ठ ने, के वरिष्ठ नेता धर्मेंद्र प्रधान ने बताया कि पीएम मोदी के नेतृत्व में पिछले आठ सालों में देश ने हर क्षेत्र में विकास किया है। अर्थव्यवस्था के हिसाब से भारत 2014 में दसवें स्थान पर था, लेकिन आज यूके को पीछे छोड़ते हुए पांचवें स्थान पर है। धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि दुनिया में भारत एक शक्ति के रूप में उभरा है, जिसमें आज भारत जी ट्वेंटी की भी सफलतापूर्वक अध्यक्षता कर रहा है। धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि पहले जो नीतियां बनाई जाती थी वो चंद लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए बनाई जाती थी, लेकिन आज पीएम मोदी के नेतृत्व में सबका साथ सबका विकास के सिद्धांत पर काम किया जा रहा है। इसी मार्ग पर चलते हुए भारत दुनिया को भी एक नई दिशा दे रहा है। चंडीगढ़ नगर निगम में भाजपा के अनूप गुप्ता नए मेयर बने हैं। इसके साथ ही चंडीगढ़ में मेयर चुनाव को लेकर जारी सस्पेंस अब खत्म हो गया है। दरअसल चंडीगढ़ में भाजपा और आम आदमी पार्टी दोनों के ही पास चौदह-चौदह पार्षद हैं, लेकिन भाजपा के पक्ष में चंडीगढ़ की सांसद किरण खेर का एक वोट भी गया। वहीं कांग्रेस के छह और अकाली दल के एक पार्षद ने इस चुनाव से दूरी बना ली थी। चंडीगढ़ का मेयर चुने जाने के बाद भाजपा के अनूप गुप्ता ने कहा, मैं अपने पार्टी नेतृत्व का धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने मुझे इस पद के लिए उम्मीदवार चुना। मैं उसी गरिमा से सदन चलाऊंगा जिस तरह से पिछली मेयर सरबजीत कौर ने चलाया। जम्मू कश्मीर के डीजीपी दिलबाग सिंह ने आज कहा है कि जम्मू कश्मीर के बड़गाम में सुरक्षा बलों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। उन्होंने कहा कि सेना और पुलिस ने संयुक्त कार्रवाई में दो आतंकियों को मार गिराया है। साथ ही बताया कि दोनों आतंकी पुलवामा जिले के हैं और उनका संबंध लश्कर ए तैयबा से है।
उत्तराखंड के जोशीमठ में डेंजर जोन वाले इलाकों में बड़ी कार्रवाई हो रही है। जोशीमठ में भूधसाव का खतरा लगातार बना हुआ है। अब जोशीमठ के सबसे निचले इलाके पर खतरा मंडरा रहा है। प्रशासन की टीम ने जोशीमठ के कई इलाकों का दौरा कर असुरक्षित इलाकों का सर्वे किया। जोशीमठ के सबसे निचले हिस्से में बसे इलाके में भविष्य के खतरों को देखते हुए कई घरों को असुरक्षित चिन्हित करते हुए इन घरों और होटलों को ध्वस्त करने का कार्य जारी है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने एक समाचार पत्र की एक हालिया मीडिया रिपोर्ट का खंडन किया है, जिसमें दावा किया गया था कि आईसीएमआर और सीडीएससीओ यानी central drugs standards control organisation ने आरटीआई के जवाब में कोविड 19 टीकों के कई दुष्प्रभावों को स्वीकार किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि समाचार पत्र में छपी रिपोर्ट गलत सूचना प्रदान करती है। एक आरटीआई के जवाब में आईसीएमआर ने विश्व स्वास्थ्य संगठन, रोग नियंत्रक केंद्र और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय सरकार की प्रतिष्ठित वेबसाइटों के लिंक प्रदान किए गए हैं, जहां विभिन्न कोविड 19 टीकों पर विभिन्न वैश्विक साक्ष्य उपलब्ध हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि कोविड टीकों के मामलों में भी अन्य सभी टीकों की तरह हल्के लक्षणों, लक्षण दिखाई दिए, जिनमें दर्द, सिरदर्द, थकान, मांसपेशियों में दर्द, अस्वस्थता, पायरेक्सिया, ठंड लगना, जोड़ों का दर्द आदि लक्षण शामिल हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि वैश्विक शोध अध्ययनों से पता चला है कि कोविड 19 टीकाकरण ने अस्पताल में भर्ती होने और कोविड 19 के कारण होने वाली मौतों को रोककर रोग की गंभीरता को कम करने में मदद की है और टीकों के लाभ किसी भी प्रतिकूल प्रभाव से कहीं अधिक है। भारत में एनटीएजीआई यानी टीकाकरण पर राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह ने समय-समय पर भारत में उपयोग किए जाने वाले कोविड 19 टीकों के लाभों और दुष्प्रभावों की समीक्षा की है और उपरोक्त निष्कर्षों का समर्थन किया है। मंत्रालय ने कोविड 19 टीकों पर स्पष्टीकरण दिया। और बुलेटिन में वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
बीजेपी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के दूसरे दिन पीएम मोदी ने दिया जीत का मंत्र। बैठक में पास हुए कई अहम प्रस्ताव। बीजेपी की बैठक से जुड़े तमाम अहम मुद्दों पर करेंगे चर्चा। रोटी रोटी के लिए मोहताज पाकिस्तान की निकली हेकड़ी। भारत से बातचीत के लिए गिड़गिड़ाए पाकिस्तानी पीएम शहबाज शरीफ। पाकिस्तान के आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को संयुक्त राष्ट्र ने घोषित किया वैश्विक आतंकी। जी ट्वेंटी की बैठकों का दौर जारी। पटना पहुँचा रिवर क्रूज गंगा विलास। जानेंगे देश भर में कैसा है मौसम का हाल। हॉकी विश्व कप के मुकाबले का भी होगा अपडेट। होंगी देश दुनिया और खेल की बाकी खबरें। देखिए न्यूज नाइट मेरे साथ रात आठ बजे सिर्फ DD News पर।
और एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दिल्ली में सेवाओं के नियंत्रण को लेकर आज एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने आम आदमी पार्टी सरकार के हालिया कदमों का जिक्र करते हुए इसे नाटक करार दिया। तुषार मेहता ने शीर्ष अदालत में दलील देते हुए कहा कि आम आदमी पार्टी नाट्य का सहारा ले रही है और एलजी वीके सक्सेना के खिलाफ विरोध कर रही है, जबकि उन्हें पता है कि मामला सुप्रीम कोर्ट की एक संवैधानिक पीठ के समक्ष लंबित है। सॉलिसिटर जनरल ने आगे कहा कि विरोध और नाटकीयता अदालती कार्रवाई को प्रतिस्थापित नहीं कर सकते हैं। राष्ट्रीय राजधानी में हो रहे ऐसे विरोध प्रदर्शनों को दुनिया देखती है और ये शर्मिंदगी का विषय बन जाता है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। ताजमहल से लगभग 10 किलोमीटर दूर अब एयरपोर्ट अथॉरिटी नया टर्मिनल बना सकेगा।
एयरपोर्ट अथॉरिटी को इस टर्मिनल से नई फ्लाइट की इजाजत भी होगी। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर में एयरपोर्ट अथॉरिटी को टर्मिनल बनाने की इजाजत तो दे दी थी, लेकिन शर्त ये थी कि एयर ट्रैफिक को नहीं बढ़ाया जाएगा। आज सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में संशोधन करते हुए एयरपोर्ट अथॉरिटी को अतिरिक्त उड़ान की इजाजत भी दी है। अब एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को जरूरी पर्यावरण शर्तों को पूरा करना होगा। दुनिया की सबसे लंबी दूरी का रिवर क्रूज एमवी गंगा विलास कल देर शाम पटना पहुंचा। क्रूज पर सवार विदेशी सैलानी पटना के ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण कर रहे हैं। पर्यटकों के पटना साहिब गुरुद्वारा पहुंचने पर पाटलिपुत्र के सांसद रामकृपाल यादव और पटना की मेयर सीता साहू सहित स्थानीय नागरिकों ने पर्यटकों का फूल मालाओं से स्वागत किया। गंगा विलास से पटना पहुंचे सैलानियों ने आज पटना के ऐतिहासिक गोलघर और बिहार म्यूजियम भ्रमण किया। विदेशी सैलानियों ने बिहार म्यूजियम में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आनंद लिया, साथ ही संग्रहालय में पुरातात्विक महत्व की वस्तुओं को भी देखा। Chief of defence staff general Anil Chauhan ने आज एनसीसी के गणतंत्र दिवस शिविर 2023 का दौरा किया। इस मौके पर एनसीसी के गार्ड ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया और सीडीएस ने गार्ड का निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने फ्लैग एरिया का भी अवलोकन किया। जनरल अनिल चौहान के समक्ष देश भर के एनसीसी कैडेटों ने सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश किए। स्विट्जरलैंड के दावोस में चल रहे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से महाराष्ट्र के लिए अच्छी खबर आ रही है। स्विट्जरलैंड के दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के पहले ही दिन महाराष्ट्र ने 45,900 करोड़ का निवेश करार हासिल किया है। राज्य के उद्योग मंत्री उदय सामंत ने ये जानकारी दी है। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ वे दावोस में अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक शिखर सम्मेलन में भाग लेने पहुंचे हैं। मुख्यमंत्री और उद्योग मंत्री की मौजूदगी में पांच कंपनियों के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं। जल्द ही ये कंपनियां महाराष्ट्र में अपना कारोबार शुरू करेंगी। राज्य के युवाओं के रोजगार को बढ़ाने की दिशा में ये बेहद ही सकारात्मक शुरुआत है। कंपनियों के साथ 45,900 करोड़ से ज्यादा के निवेश करार किए गए हैं।
भारत बांग्लादेश मैत्री पाइपलाइन आईबीएफपीएल इस साल जून से प्रयोगात्मक आधार पर बांग्लादेश को डीजल की आपूर्ति शुरू कर देगी। बांग्लादेश की संसद में एक लिखित प्रश्न के उत्तर में ऊर्जा राज्य मंत्री नसरुल हामिद ने सोमवार को कहा कि भारत से डीजल आयात करने के लिए लगभग 131.5 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन का निर्माण किया गया है। इस पाइपलाइन में से 126.5 किलोमीटर पाइपलाइन बांग्लादेश में और 5 किलोमीटर भारत में है। समाचार एजेंसी यूएनबी की रिपोर्ट के अनुसार उन्होंने कहा कि इस पाइपलाइन के माध्यम से डीजल आयात की प्री कमीशनिंग चल रही है। ये अंतर्राष्ट्रीय पाइपलाइन नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड के सिलीगुड़ी स्थित मार्केटिंग टर्मिनल से बांग्लादेश पेट्रोलियम कॉरपोरेशन के पार्वतीपुर डिपो तक डीजल ले जाएगी। पाइपलाइन की क्षमता एक मिलियन मीट्रिक टन प्रतिवर्ष है। ये परियोजना भारत सरकार की अनुदान सहायता के तहत बनाई जा रही है। पाकिस्तान के अब्दुल रहमान मक्की को यूएन ने वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है। भारत ने यूएन के इस फैसले का स्वागत किया है। विदेश मंत्रालय में प्रवक्ता अरिंदम बागची ने कहा कि आतंकवाद के खिलाफ भारत जीरो टॉलरेंस नीति के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि इस तरह के फैसलों से आतंकवाद के खिलाफ प्रभावी मदद मिलेगी। इससे पहले आज संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने पाकिस्तानी मूल के आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकी घोषित किया। ये फैसला यूएनएससी की आईएसआईएल और अल कायदा प्रतिबंध समिति ने लिया है। पिछले साल भारत की ओर से लश्कर के आतंकवादी अब्दुल रहमान मक्की को वैश्विक आतंकवादी घोषित करने के लिए संयुक्त राष्ट्र में प्रस्ताव लाया गया था, लेकिन चीन ने इसे रोक दिया था। इसके बाद भारत ने चीन पर कड़ी प्रतिक्रिया भी दी थी। अब्दुल रहमान मक्की जमात-उद-दावा के मुखिया हाफिज सईद का रिश्तेदार है, जिसे भारत में 26 नवंबर 2009 को हुए चरमपंथी हमलों का मास्टरमाइंड माना जाता है। यूएन की ओर से जारी बयान के अनुसार कल 16 जनवरी को सुरक्षा परिषद की समिति ने वैश्विक आतंकवादियों की सूची में अब्दुल रहमान मक्की का नाम शामिल किया है। इसके परिणाम स्वरूप दुनिया भर में मक्की की संपत्ति को फ्रीज किया जा सकेगा और मक्की पर यात्रा सहित कई अन्य प्रतिबंध होंगे।
वैसे भारत और अमेरिका पहले ही अपने अपने देश में अब्दुल रहमान मक्की को आतंकवादी घोषित कर चुके हैं। मक्की पर युवाओं को कट्टरता की ओर उकसाने का आरोप है। इसके अलावा मक्की पर भारत में हमलों की योजना बनाने और अवैध फंड जुटाने सहित कई आरोप हैं। चीन में पिछले साल कोरोना वायरस से निपटने के लिए लगाई गई पाबंदियों और रियल एस्टेट मंदी के कारण आर्थिक विकास दर तीन प्रतिशत तक गिर गई। सरकार ने मंगलवार को इससे जुड़े आंकड़े जारी किए। हालाँकि पाबंदियाँ हटाने के बाद से धीरे धीरे इसमें सुधार हो रहा है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में वृद्धि एक साल में दो दशमलव नौ प्रतिशत तक गिर गई। हालाँकि सरकार ने पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत का लक्ष्य रखा था। चीन ने देश में बढ़ती बुजुर्गों की आबादी और गिरती जन्म दर के बीच 60 साल में पहली बार समग्र जनसंख्या में गिरावट आने की घोषणा की है। चीन में अब नकारात्मक जनसंख्या ग्रोथ शुरू हो गई है। बता दें कि चीन में मरने वालों का आंकड़ा पैदा होने वाले बच्चों से ज्यादा है। चीन में कई दशकों तक जनसंख्या नियंत्रण नीति लागू रही और माना जा रहा है कि उस, उन जनसंख्या नियंत्रण के उपायों के चलते ही देश की जनसंख्या में गिरावट आ रही है। श्रीलंका में एक बार फिर से विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। राजधानी कोलंबो में कई छात्र मिलकर सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। सोमवार को प्रदर्शनकारी संयुक्त राष्ट्र कार्यालय के बाहर एकत्रित हुए और सरकार विरोधी नारे लगाए। पुलिस ने विरोध कर रहे सैकड़ों छात्रों को तितर-बितर करने के लिए आँसू गैस का इस्तेमाल किया। इन प्रदर्शनकारियों पर पानी की बौछारें भी डाली गईं। प्रदर्शनकारी छात्रों ने इंटर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स फेडरेशन के अध्यक्ष वसंत मुदालिगे की रिहाई की मांग की है, जिन्होंने सरकार विरोधी प्रदर्शनों में प्रमुख भूमिका निभाई थी। कैलिफोर्निया के गोशेन में अंधाधुंध गोलीबारी की घटना हुई। एक घर में हुई गोलीबारी में एक बच्चे सहित छह लोगों की मौत हो गई। पुलिस संदिग्धों की तलाश कर रही है। इसका एक वीडियो तुलारे काउंटी शेरिफ कार्यालय के फेसबुक पेज पर पोस्ट किया गया। इस घटना के पीछे एक ड्रग गिरोह का हाथ माना जा रहा है।
यूक्रेनी शहर निप्रो में रिहायशी इमारत पर हुए रूसी हमले में मरने वालों की संख्या बढ़कर 40 हो गई है। वहीं दर्जनों लोग अभी भी लापता हैं। हमले के तीसरे दिन भी राहत और बचाव कार्य जारी है और लापता लोगों की तलाश की जा रही है। इस संबंध में यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने कहा कि निप्रो हमले से पता चलता है कि यूक्रेन को तेजी से हथियारों की आपूर्ति की जरूरत है। जेलेंस्की ने इस हमले को युद्ध अपराध बताया है। साथ ही ये भी कहा कि इस हमले के दोषियों को जिम्मेदार ठहराया जाएगा। यूक्रेन इन युद्ध अपराधों के दोषियों को सजा दिलाने के लिए राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों स्तर पर मदद लेगा। खबरें खेल के मैदान से। भारत और न्यूजीलैंड के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का आगाज बुधवार से होने जा रहा है। दोनों टीमों के बीच ये सत्रहवीं वनडे द्विपक्षीय सीरीज होगी। इससे पहले कुल 16 सीरीज इन दोनों देशों के बीच खेली गई हैं, जिसमें मुकाबला कांटे का रहा है। 16 में से 8 सीरीज टीम इंडिया ने जीती हैं, तो 6 सीरीज कीवी टीम ने भी अपने नाम की है। इस सीरीज में आईसीसी वनडे रैंकिंग में नंबर वन के लिए भी जंग होगी। दोनों टीमों के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज के बाद इतने ही मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज खेली जाएगी। न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की वनडे सीरीज के आगाज से एक दिन पहले भारतीय टीम को एक बड़ा झटका लगा है। चोट के कारण मध्य क्रम के बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को सीरीज से बाहर होना पड़ा है। अय्यर की जगह रजत पाटीदार को रिप्लेसमेंट के तौर पर शामिल किया गया है। बीसीसीआई ने एक बयान जारी करके ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि रिहैब के लिए श्रेयस अय्यर को बेंगलुरु स्थित नेशनल क्रिकेट एकेडमी भेजा गया है। महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप में भारतीय टीम का शानदार प्रदर्शन जारी है। भारत ने अपने दूसरे मैच में यूएई को 122 रन से हरा दिया है। यूएई की टीम के खिलाफ मुकाबले में भारत ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 219 रन का बड़ा स्कोर खड़ा किया था। इसके जवाब में यूएई की टीम सिर्फ संतानवे रन ही बना पाई और 122 रन के बड़े अंतर से मैच हार गई। लगातार दूसरी जीत के साथ भारतीय टीम अंक तालिका में अपने ग्रुप में शीर्ष पर बनी हुई है। साथ ही भारत का अगले राउंड में खेलना लगभग तय हो चुका है। ग्रुप स्टेज में अब भारत को सिर्फ स्कॉटलैंड के साथ खेलना है। और इस विशेष बुलेटिन में आज बस इतना। मुझे और मनीषा को दीजिए अनुमति। नमस्कार।